नमस्कार, वंदे मातरम, भारत माता की जय। हमारे बाजू में एक छोटा सा बच्चा रहता है जो उसको पता है कि वो हर चीज़ गलत करता है, किसी ना किसी को पीटना, किसी की चीज़ें ले लेना, सारे गलत काम, और उसे पता भी होता है। लेकिन जब भी वो पकड़ा जाता है ना, तब वो हमेशा ज़िद करके रोने लगता है और बोलता है, नहीं मैं कट्टर ईमानदार हूँ, मैं ये कर ही नहीं सकता हूँ। तो आज ऐसे ही एक कट्टर ईमानदार की हम लोग बात करेंगे। तो कौन हो सकता है वो कट्टर ईमानदार, आइए जानते हैं। नमस्कार, वंदे मातरम, भारत माता की जय। आज हम लोग इस देश के नहीं, वो अपने आप को इस देश के नहीं मानते, क्योंकि वो दिल्ली को एक अलग देश मानते हैं और वहाँ के वो मालिक भी है। तो आज हम सो कॉल्ड कट्टर ईमानदार और दिल्ली के मालिक उर्फ घुंगरू शेठ उर्फ केजरुद्दीन उर्फ केजरीवाल की बात करेंगे। क्योंकि जहां मैंने ऐसा सुना है और मैं ये मानती भी हूँ कि जहां पर जनता मूर्ख हो और मुफ्तखोर हो, वहां राजा एक नंबर का हरामी ही होता है। और बहुत सारे लोग ना नज़दीक का फ़ायदा देखने के चक्कर में दूर का नुकसान नहीं देख पाते हैं। आज इस दुनिया में जहां माँ बाप भी अपने बच्चे को दो महीने, तीन महीने, चार महीने उससे ज़्यादा मुफ्त की चीज़ें नहीं देते हैं, तो वहाँ पर ऐसे कौन से इन लोगों को लोगों के लिए फीलिंग्स है और कैसे इनके बाप दादा इतनी जर ज़मीन जायदाद छोड़कर गए हैं कि वो दिल्ली की जनता को इतनी फोकट की चीज़ें बांटते रहते हैं। और हमेशा जहाँ कोई इंसान आपको बोलता है लाइन में लग जाओ, मैं फ्री की चीज़ें बांट रहा हूँ, तो आप लोग समझ लीजिए कि कहीं ना कहीं वो इतना बड़ा कांड करने वाला है जहाँ तक पहुँचने की आपकी ना औकात है ना आपके पास वो दिमाग है। तो सबसे पहले ये मूर्ख जनता जो केजरीवाल को अब तक जिताती है, ये मैं उनकी बात करूँगी कि आप लोगों ने कभी ये सोचा है कि इस देश में कितने रोहिंग्या मुसलमान घुस चुके हैं? आप लोगों को क्या पता है कि ये लोग पिछले दरवाजे से अपनी एक ऐसी वोट बैंक तैयार कर रहे हैं जिसके चलते आगे चल के आपको अगर घर भी छोड़ना पड़ा ना, तो आप कहीं जाकर है ना रो भी नहीं पाओगे, उस हालत में आपको ये लोग रख सकते हैं। तीसरी बात कि जहां पार्टी के लोग दिल्ली में जब दंगे हुए थे तब ताहिर हुसैन जैसे लोग जिनके टेरेस पर से बम बनाने के सामान तक मिले थे, ठीक है, वैसे लोग, और फिर भी अगर जनता की आंखें नहीं खुलती है तो ये मूर्ख लोग सिर्फ मरने और मुफ्त की और हराम की चीज़ें खाने के लिए ही पैदा हुए हैं, ऐसा मान लेना चाहिए। जहाँ तक केजरीवाल का सवाल है, अभी चमचे और आपिए खैर आपियों की तो बात ही अलग है क्योंकि वो दुख में लोट पोट हो चुके हैं, शायद मर भी सकते हैं, ठीक है, क्योंकि दिल्ली के मालिक अभी जेल में हाफ चड्डी पहनकर चक्की पीसिंग पीसिंग एंड पीसिंग, तो ऑब्वियसली जब मालिक अंदर होगा कुछ समय में हो सकता है चमचों का भी यही हाल हो, क्योंकि उनकी इटालियन अम्मा और ये उनके बावन साल के युवा युवराज भी बेल पर बाहर घूम रहे हैं, तो चमचे और आप ये दोनों अभी दुख की कगार पर है। लेकिन मुझे ये समझ में नहीं आता, जो लोग ये बोल रहे हैं कि लोकतंत्र की हत्या हो गई, ये हो गया, तो मुझे समझ में नहीं आता कि ये जो आठ बार जो समन्स भेजा गया था वो क्या केजरीवाल की शादी का इनविटेशन था? वो क्यों नहीं गया? अगर वो अपने आप को कट्टर ईमानदार बोलता है तो फिर वो डरता क्यों है? क्योंकि मेरे को नहीं पता, क्योंकि जहाँ तक मैं जानती हूँ कि हमारे देश के महान गांधी जी जो कभी गलत नहीं करते थे, वो हर जगह जाते थे, अंग्रेज़ उनको जब भी बुलाते थे वो चले जाते थे, उनको तो कभी डर नहीं लगा। तो अपने जब भी इंटरव्यू या प्रेस कॉन्फ्रेंस कुछ भी करता है ये सो कॉल्ड कट्टर ईमानदार, तो पीछे गांधी जी की फ़ोटो लगाई है, तो अगर तुम गलत नहीं हो तो तुम्हें डर किस बात का है? इसका मतलब कि तुम गलत हो। अभी पूरी पूरी मंडली अंदर जमा है, ठीक है। केजरीवाल खुद अपने इंटरव्यू में, क्योंकि आज मैं गलत करती हूँ तो मेरे को मेरे का भविष्य तो पता ही होगा कि आज नहीं तो कल मेरे पिछवाड़े पर लात पड़ेगी। तो केजरीवाल जब हो तब माइक से ये बोलता था, कल को उठ के मेरे को भी जेल में डाल सकते हैं। और मुझे नवाई तो तब लगी जब केजरीवाल की लुगाई, जो इससे भी बड़ी एक्टर है, मतलब कल उसने मीडिया वीडिया में कोई तो अपना आ, वीडियो आ, भेजा है जिसमें बोला है दिल्ली का बेटा, दिल्ली का भाई, पता नहीं क्या क्या, वो भी बकवास करती है, मतलब ये दूसरी राबड़ी देवी बनने की तैयारी में लगी पड़ी है। तो सबसे बड़ी सोचने वाली बात है, मेरे को सबसे पहले तो ना ये नौटंकी लोगों से बहुत मतलब हंसी आती है, जब इनका पूरा खानदान भी ऐसी भांडगिरी में लग जाता है। बीच में उसकी बेटी की भी काफ़ी फालतूगिरी चली थी, उसकी बेटी को तो शायद किसी ने ऑनलाइन भी ठग लिया था, और तब भी मैंने केजरीवाल को एक सजेशन दिया था कि अपनी बेटी की शादी उसी ठग से कराओ, क्योंकि हमेशा ना एक बेटी का बाप चाहता है कि उसकी बेटी को अपने जैसे ही गुण धर्म वाला पति मिले, तो वो ठग जो तुम्हारी बेटी को ठग गया, ठीक है, तो वो तो तुम्हारा भी बाप बन गया। तो मेरे को ऐसा लग रहा था कि केजरीवाल को अपनी बेटी की शादी उसी ठग से करवानी चाहिए। चलो ठीक है, उस उन्होंने शायद मेरा सजेशन ठीक नहीं लगा, ठीक है, बात अलग है। दूसरा, अभी मैंने लेटेस्ट न्यूज़ पढ़ा कि राघव चड्ढा बहन को कोई प्रॉब्लम हुआ है, सॉरी आप लोग उसको राघव भाई बोलते हो ना, सॉरी, राघव चड्ढा जो अभी हाल ही में बॉलीवुड की फ्लॉप एक्ट्रेस परिणीति के पति बन चुके हैं, तो उनको आँख की कोई सर्जरी करवानी है तो वो अब्रॉड जा रहे हैं। तो ये मोहल्ला क्लिनिक क्या कुत्तों को मूतने के लिए बनाए हैं? केजरीवाल जो चिल्ला चिल्ला कर बोलता है मैंने मोहल्ला क्लिनिक बनाया है, तो ये क्यों बनाए हैं? बहुत सारी दिल्ली की मूर्ख मुफ्तखोर जनता को तो ये भी नहीं पता होगा कि जब केजरीवाल की खुद की बीवी को जब कोरोना हो गया था तो उनकी भी जो सब सारवार चल रही थी वो प्राइवेट हॉस्पिटल में चल रही थी। क्यों मोहल्ला क्लिनिक किस लिए बनाए हैं? कोई देगा जवाब इसका? आज तक दिल्ली में जो हो रहा है वो इन चारों, ये जो सबसे माहिर चोर है, ठीक है, उसमें से मनीष सिसोदिया अंकल तो ऑलरेडी गए, तब भी काफ़ी नौटंकी कराई, आतिशी मार लेना ने, और उन्होंने ये भी करवाया, बच्चों से चिट्ठियाँ लिखवाई, मनीष अंकल ये वो, लेकिन कुछ भी नहीं चलता क्योंकि ये देश संविधान से चलता है। और संविधान में अगर आज हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट तक केजरीवाल गया था तो भी उनकी अगर अर्जी खारिज हो गई तो इस मूर्ख जनता को समझ में आना चाहिए कि उनका आका कुछ तो गलत और बहुत बड़ा गलत कर रहा है। लेकिन इन मुफ्तखोरों को हराम की जो खाने की आदत पड़ गई है उसके चलते इन लोगों को लगता है कि इन इससे ज़्यादा ईमानदार कोई है ही नहीं। आज बहुत सारे कम लोगों को ये भी पता होगा कि केजरीवाल के बेटे के नाम से भी क्या-क्या धंधे चल रहे हैं, क्या इन्वेस्टमेंट चल रहे हैं, ये सारी चीज़ें तो अभी बाहर आनी बहुत सारी बाकी है। तो शायद इसकी जो नौटंकी खोर लुगाई है शायद उसको ये सब चीज़ें पता नहीं होगी। और केजरीवाल की नानी ने इस बार कोई ज्ञान नहीं ठोका, जो राम मंदिर के टाइम पर उसकी नानी फोकट बनकर ज्ञान ठोक रही थी कि बेटा मस्जिद गिराकर जो मंदिर बनाते हैं वहाँ कोई सुख नहीं मिलता। नानी के इतने फालतू ज्ञान ठोकने के बावजूद भी ये निकम्मा राम मंदिर के दर्शन करने भी गया, सबसे बड़ी बात है। मेरे को लगता है शायद इस बार नानी ने कान में बोला होगा कि अबे साले आठ बार समन्स आ चुका, तू नहीं गया, अब तेरी कुटाई निश्चित है। इसलिए शायद मीडिया में केजरीवाल ने बताया नहीं कि इस बार नानी ने क्या ज्ञान गोटे बांटे थे। दूसरा, अगर हम लोग ध्यान से अगर देखें तो वो खुद ही कितने टाइम से उनको पता ही था कि जेल में उनको जाना ही है, झाड़ू पोछा कटका करना ही है वहाँ पर, इसीलिए उन्होंने अपने भाषण में ये बोलना चालू ही कर दिया था। लेकिन जितनी भी ये पूरी मंडली है, सत्येंद्र जैन, ठीक है, ये लोग तीनों अपने आप को भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव मानते हैं। तो मेरे को नहीं लगता केजरीवाल और वो फांसी के अलावा मानेंगे। और मैं तो चाहती हूँ कि अगर उनकी इच्छा हो कि उनको फांसी पर लटकाया जाए तो सरकार को उनकी इच्छा को मान्यता देनी चाहिए और सही में जाहिर में फांसी पर भी लटकाना चाहिए, क्योंकि इतना कट्टर ईमानदार इंसान जो बोल रहा है वो लोगों को मानना चाहिए।
आठ आठ करोड़ के पर्दे लगाता है, इतना बड़ा घर बना लिया और जनता मूर्ख 200 यूनिट फ्री बिजली में ही खुश है। मतलब मैं तो चाहती हूँ कि जैसे, वैसे तो बॉलीवुड से मुझे सख्त नफ़रत है, लेकिन जैसे बॉलीवुड में दिखाया जाता है <clears throat> कि अभिनेता को पुलिस स्टेशन में ले जाकर हाथ पैर बांधकर एड़ी चोटी पर बराबर की ठुकाई होती है, तो मेरा बॉलीवुड से विश्वास ही उठ जाएगा अगर इस बार इसकी ऐसी ठुकाई ना हुई रिमांड पर। तो मैं चाहती हूँ कि बॉलीवुड जो दिखाता है वो सत्य दिखाता है, वो प्रूव करने के लिए भी इसकी ठुकाई हो, ताकि आगे चलकर ये फालतू के ज्ञान कहीं बांटे नहीं। और लास्ट में मैं यही कहूँगी कि अभी सबसे ज़्यादा खुश अन्ना हज़ारे और कुमार विश्वास ही होंगे, क्योंकि एक जिसने इसको पैदा किया था राजनीति में और दूसरा जो समझ गया था कि अपना फ्यूचर भी जेल में हो सकता है तो इससे दूर ही रहो। तो बाकी अभी भी मैं बोल रही हूँ, दिल्ली की जो मूर्ख और मुफ्तखोर जनता है, अभी भी संभल जाओ, समझ जाओ, वरना तुम्हारे बच्चों का भविष्य है ना वो अंधकारमय है। तुम मुफ्त की बिजलियों के चक्कर में है ना अपने बच्चों का भविष्य खराब कर दोगे। अब इससे ज़्यादा तो और कुछ समझा नहीं सकते। नमस्कार।